नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. साथियों, आज हम राजस्थान का जो भूगोल है इसकी जो टेस्ट सीरीज चलाई जा रही है तो इसका पेपर नंबर जो 16 है इसको हल करने वाले हैं। देखिएगा, राजस्थान के भूगोल से 25 बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम आज हल करने वाले हैं और आज का जो अपना टारगेट रहेगा वो 20 प्रश्नों को सही करने का रहेगा। टोटल जो 25 प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का है और अगर आप कोई गलत प्रश्न करते हो तो एक बटा तीन नंबर जो है आपके माइनस में कम कर दिए जाएंगे। शुरू करेंगे साथियों आज के इस वीडियो को। पहला प्रश्न देखते हैं, आपके प्रश्न संख्या एक में क्या पूछा जा रहा है। देखिएगा प्रश्न नंबर एक को, आपके प्रश्न संख्या एक है, इनमें से असंगत का चयन कीजिए। असंगत का मतलब किससे लिया जाता है? गलत से लिया जाता है। तो विकल्प को देखिएगा, पहला विकल्प क्या है? राज्य का पहला ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट नीमराणा, किशनगढ़ हवाई अड्डा अजमेर, राजस्थान में वायु सेवा की शुरुआत उन्नीस सौ उनतीस महाराजा उम्मेद सिंह और रातानाडा हवाई अड्डा उदयपुर। इनमें से जो कथन आपको असंगत, असंगत मतलब गलत लग रहा है, उसका चयन पहले प्रश्न में करना है। साथियों पहले प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। देखिएगा, अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो चौथा विकल्प है ये कह रहा है कि रातानाडा हवाई अड्डा उदयपुर। रातानाडा हवाई अड्डा उदयपुर में नहीं पड़ता है, बल्कि रातानाडा हवाई अड्डा कहाँ पर पड़ता है? आपके जोधपुर में पड़ता है। कहाँ पर पड़ता है? रातानाडा जोधपुर में पड़ता है। तो फिर चौथा विकल्प क्या हुआ आपके? असंगत हुआ। तो पहले प्रश्न में विकल्प नंबर जो चार है यह आपका सही उत्तर रहेगा। देखिए बाकी किशनगढ़ हवाई अड्डा कहाँ पर पड़ता है? अजमेर में। राज्य का पहला ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट कहाँ पर है? नीमराणा अलवर में। और राज्य में वायु सेवा की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ उनतीस में महाराजा उम्मेद सिंह के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा विकल्प तो सही है, कौन से विकल्प को छोड़कर के साथियों? चौथा विकल्प को छोड़कर, इसलिए चौथा विकल्प आपके पहले प्रश्न का सही आंसर होगा। प्रश्न संख्या दो को देख लेते हैं। दूसरे प्रश्न में क्या पूछा जा रहा है? प्रश्न संख्या दो है, सुमेलित कीजिए। देखिएगा, एक तरफ आपके है बंद बारेटा, एक बंद बारेटा अभयारण्य है, भरतपुर में पड़ता है ये, सीता माता, नाहरगढ़ और फुलवारी किनार। देखिए दूसरी तरफ है जय जयपुर, उदयपुर, भरतपुर और चित्तौड़गढ़। इनको आपको सुमेलित करना है। और यहाँ पर ये आपके सामने यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक हुई है यार, ठीक है, इसके लिए मैं माफी चाहता हूँ सभी से। देखिएगा अगर हम बात करें, इनका मिलान करके देख लेते हैं प्रश्न संख्या दो में कि भाई दूसरे प्रश्न में आपके कौन सा विकल्प सही रहेगा। देखो बंद बारेटा कहाँ पर पड़ता है आपके? बंद बारेटा पड़ता है भरतपुर में। सीता माता कहाँ पर पड़ता है? तो सीता माता चित्तौड़गढ़ में नहीं है, ये प्रतापगढ़ में है मूल रूप से, हालांकि कुछ भाग चित्तौड़गढ़ में भी है। तो इस हिसाब से दिए गए विकल्पों के अनुसार ए में तीन और बी में चार, ए में तीन और बी में चार कहाँ पर दे रखा है? तो ए में तो यहाँ पर आपके तीन दे रखा है, बी में चार दे रखा है, सी में नाहरगढ़ जयपुर में और फुलवाड़ी की नाल कहाँ पर पड़ता है? उदयपुर में पड़ता है साथियों। तो ये बंद बारेटा भरतपुर, सीतामाता दिए गए विकल्प के अनुसार चित्तौड़, नाहरगढ़ जयपुर और फुलवारी की नाल उदयपुर। तो विकल्प कौन सा सही होगा आपके प्रश्न नंबर दो में? जो बी वाला विकल्प है यह आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा साथियों। प्रश्न संख्या तीन की ओर बढ़ेंगे, तीसरे प्रश्न को देख लेते हैं। प्रश्न नंबर तीन में क्या है? 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के कौन से जिलों में ग्रामीण नगरीय लिंगानुपात सर्वाधिक है? राजसमंद व बांसवाड़ा, डूंगरपुर व टोंक, पाली और चूरू और जालोर व नागौर। देखो प्रश्न को समझने की कोशिश करना, जो जनगणना 2011 हुई थी तो इसके अनुसार राजस्थान के जो जिले ग्रामीण नगरीय लिंगानुपात, ग्रामीण और नगरीय, तो साथियों ग्रामीण नगरीय लिंगानुपात की बात की जा रही है और प्रश्न संख्या तीन में दिए गए विकल्पों के अनुसार ग्रामीण नगरीय लिंगानुपात जो सर्वाधिक है वो है आपके पाली और चूरू जिले का। कहाँ का है? पाली और चूरू जिले का है साथियों। तीसरा विकल्प आपके तीसरे प्रश्न का सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या चार की ओर बढ़ते हैं। देखिएगा प्रश्न नंबर चार को, आज का ये प्रथम वीडियो है साथियों। इस, इस वीडियो का पहले मैंने सुबह आठ बजे आपके जो राजस्थान में, राजस्थान में मतलब राजस्थान का जो शैक्षिक परिदृश्य है, राजस्थान का क्या जो आपके रीट मेंस एग्जाम में जो शैक्षिक परिदृश्य का जो आपके सिलेबस दे रखा है उसके अकॉर्डिंग पेपर नंबर तीन मैंने सुबह आठ बजे अपलोड कर दिया है। वन फोर्टी नाइन वाला जो कोर्स है study with PN Lodha application पर, उस पर मैंने सुबह आठ बजे साथियों शैक्षिक परिदृश्य का पेपर नंबर तीन अपलोड कर दिया है। इस वीडियो के बाद में आपके जो एसएसटी वाले हैं, एसएसटी वालों के पेपर नंबर नौ आ जाएगा और फिर इसके बाद में एसएसटी के टेस्ट के बाद में राजस्थान अध्ययन की जो टेस्ट सीरीज है 99 वाली, उसका अध्याय नंबर जो चार है वो अपलोड कर दिया जाएगा साथियों। फिर उसके बाद में जो साइंस वाले हैं उनके पेपर नंबर जो सेवन है वो भी study with PN Lodha जो एप्लीकेशन है उसके वन उसका जो वन पॉइंट फोर्टी नाइन वाला जो कोर्स है उस पर अपलोड कर दिया जाएगा। तो ये आज का शेड्यूल रहने वाला है। देखिएगा प्रश्न नंबर चार को। प्रश्न नंबर चार है आपके, इनमें से असत्य कथन कौन सा है? का, कजरी होटल जोधपुर, मरु महोत्सव जैसलमेर, राष्ट्रीय जनजाति संग्रहालय बांसवाड़ा और Kalbelia dance of museum Jaipur. तो इनमें से जो कथन आपको असत्य लगता है उस कथन का आपको प्रश्न संख्या चार में चयन करना है। आंसर देख लेते हैं साथियों, प्रश्न नंबर चार में आपके कौन सा विकल्प सही रहेगा? तो आपके जो विकल्प नंबर एक है कजरी होटल, कजरी होटल जोधपुर में स्थित नहीं है साथियों, बल्कि कजरी होटल कहाँ पर स्थित है? उदयपुर में स्थित है। तो ये क्या हुआ फिर असत्य कथन। मरु महोत्सव कहाँ आयोजित होता है? जैसलमेर में। राष्ट्रीय जनजाति संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? बांसवाड़ा में। और कार, कालबेलिया डांस ऑफ म्यूजियम कहाँ पर है? जयपुर में। ये तीनों कथन सत्य है, किस कथन को छोड़कर? पहले कथन को छोड़कर। तो अतः चौथे प्रश्न में आपके विकल्प नंबर एक सही रहेगा। प्रश्न नंबर पांच की ओर बढ़ते हैं। आपके प्रश्न संख्या पांच में क्या पूछा जा रहा है देख लेते हैं। प्रश्न नंबर पांच को सुमेलित कीजिए। एक तरफ है इमारती लकड़ी, कोयला, कत्था और बीड़ी, और दूसरी तरफ है खेर, धोकड़ा, तेंदू और सागवान। इसका सीधा सा मतलब है एक तरफ तो वृक्षों के जो नाम है वो दे रखे हैं और फिर एक तरफ जो वृक्षों के उपयोग है वो दे रखे हैं साथियों। अब आपको यहाँ पर सुमेलित करना है और सुमेलित करके ये जो चार विकल्प आपके सामने दिए गए हैं इन विकल्पों का चयन करना है। तो प्रश्न संख्या पांच को अगर हम देखें तो भाई देखो, आप सभी को पता होगा कि जो खेर का पेड़ होता है इसकी छाल से कत्था बनाया जाता है। जो तेंदू का वृक्ष होता है इसके पत्तों से बीड़ी बनाई जाती है। जो साथियों अब सागवान, सागवान से जो है इमारती लकड़ी बनाई जाती है और धोकड़ा से कोयला बनाया जाता है मुख्य रूप से। तो मतलब कौन सा विकल्प सही रहेगा आपके दिए गए ए, मतलब दिए गए विकल्पों के अनुसार कौन सा आंसर सही रहेगा? तो देखो आपके ए में क्या रहेगा साथ, ए, मतलब यहाँ पर ए, जो डी वाला विकल्प है डी में तो तीन रहेगा और सी में एक, डी में तीन और सी में एक कहाँ पर दे रखा है? तो डी में तीन ये दे रखा है, सी में एक दे रखा है, बी में दो और चार में एक। बी में तो क्या रहेगा दो और चार में क्या रहेगा साथियों एक रहेगा। तो इस, इस प्रकार से आपका कौन सा विकल्प सही रहेगा यहाँ पर? जो प्रश्न संख्या पांच में दिए गए विकल्पों के अनुसार जो चौथा विकल्प है यही आपके पांचवें प्रश्न का सही आंसर होगा मित्रों। प्रश्न नंबर छह की ओर बढ़ते हैं। आपके प्रश्न नंबर छह में क्या पूछा जा रहा है देखिएगा। प्रश्न नंबर छह को, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान का न्यूनतम महिला साक्षरता दर वाला जिला है। बारां जिला है, जालोर जिला है, पाली जिला है या सिरोही जिला है। छठे प्रश्न का सही उत्तर बताइए साथियों। प्रश्न संख्या छह में कौन सा आंसर सही रहेगा? देखो जो जनगणना 2011 हुई थी इसके अनुसार राजस्थान का न्यूनतम महिला साक्षरता दर वाला जिला, तो न्यूनतम महिला साक्षरता दर वाला जो जिला है वो जालोर जिला है, क्योंकि जालोर जिले की जो साक्षरता दर है ये मात्र चौवन पॉइंट नौ प्रतिशत है। कितनी है? चौवन पॉइंट नौ प्रतिशत है, जो कि सबसे कम है साथियों। तो विकल्प नंबर आपका जो दो है प्रश्न नंबर छह का सही आंसर है। प्रश्न नंबर सात की ओर बढ़ेंगे साथियों। प्रश्न नंबर सात में क्या है आपके देख लेते हैं। इनमें से असत्य कथन है, असत्य कथन का चुनाव आपको प्रश्न सात में करना है। पहला विकल्प कह रहे हैं आदिवासियों का हरा सोना बांस, आदिवासियों का कल्पवृक्ष महुआ, गोडावन क्रायोटिस नाइग्रिसेप्स और खेजड़ी मारवाड़ का टीक। तो इनमें से जो कथन आपको असत्य लग रहा है प्रश्न नंबर सात में उसका चयन कीजिएगा। सातवें प्रश्न में आपके कौन सा विकल्प सही रहेगा? देखो आदिवासियों का हरा सोना किसको कहा जाता है? बांस को कहा जाता है। आदिवासियों का कल्पवृक्ष किसको कहा जाता है? महुआ। महुआ का जो पेड़ होता है इसी को आदिवासियों का कल्पवृक्ष कहा जाता है। जबकि गोडावण का वैज्ञानिक नाम क्या है? क्रायोटिस नाइग्रिसेप्स। और खेजड़ी को मारवाड़ का टीक नहीं कहा जाता है, बल्कि साथियों जो रोहिड़ा होता है, ठीक है ना, जो रोहिड़ा होता है इसको कहा जाता है मारवाड़ का टीक, खेजड़ी को नहीं कहा जाता है भाई। तो प्रश्न संख्या सात में चौथा विकल्प सही रहेगा। प्रश्न नंबर आठ की ओर बढ़ते हैं। आठवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर आठ है, राजस्थान इको टूरिज्म नीति जारी की गई अगस्त 2020 में, दिसंबर 2020 में, अप्रैल 2021 में और जुलाई 2021 में। तो इनमें से कब राजस्थान इको टूरिज्म नीति जारी की गई थी? आठवें प्रश्न का सही उत्तर बताइएगा। प्रश्न संख्या आठ में कौन सा विकल्प सही रहेगा? आंसर देख लेते हैं साथियों। प्रश्न नंबर आठ का जो राजस्थान इको टूरिज्म नीति जारी की गई थी वो कब की गई थी? जुलाई 2021 में। कब की गई थी? जुलाई 2021 में ही राजस्थान इको टूरिज्म नीति जारी की गई थी। फोर्थ विकल्प आपके आठवें प्रश्न का सही उत्तर है। प्रश्न संख्या नौ की ओर बढ़ेंगे मित्रों। नौवां प्रश्न देखेंगे आपके प्रश्न नंबर नौ है, रणकपुर का जैन मंदिर कौन से वन्य जीव अभ्यारण्य में स्थित है? रावली टोडगढ़ में, कुंभलगढ़ में, फुलवारी किनाल में और जयसमंद वन्य जीव अभ्यारण्य में। तो इनमें से जिस वन्य जीव अभ्यारण्य में रणकपुर का जैन मंदिर स्थित है वो आपको प्रश्न संख्या नौ में बताना है। नौवें प्रश्न का सही उत्तर बताइए साथियों। प्रश्न नंबर नौ में कौन सा विकल्प सही रहेगा? तो आंसर देख लेते हैं। देखिएगा, रणकपुर का जो जैन मंदिर है यह कुंभलगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य जो है, कुंभलगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य में ही आपके रणकपुर का जैन मंदिर स्थित है। सेकंड विकल्प नौवें प्रश्न का सही उत्तर है मित्रों। प्रश्न संख्या दस की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर दस को देख लेते हैं। आपके दसवें प्रश्न में क्या है? इनमें से 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला है नागौर, अलवर, जोधपुर और जयपुर। तो दिए गए विकल्पों के अनुसार जो जनगणना 2011 के अनुसार न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला है उस जिले का आपको प्रश्न नंबर दस में चयन करना है। दसवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। देखिएगा, जो जनगणना 2011 हुई थी उसके अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक जनसंख्या जयपुर जिले की थी, उसके बाद जोधपुर जिले की थी, उसके बाद अलवर जिले की थी और उसके बाद में नागौर। मतलब दिए गए विकल्पों के अनुसार जो पहला विकल्प है नागौर जिला। कौन सा जिला? नागौर जिला। बिल्कुल नागौर जिले की जनसंख्या दिए गए विकल्प के अनुसार न्यूनतम जनसंख्या थी। तो विकल्प एक दसवें प्रश्न का उत्तर होगा। प्रश्न नंबर ग्यारह की ओर बढ़ेंगे। ग्यारहवां प्रश्न देख, देखेंगे। आपको ये भी पता होना चाहिए कि भाई नागौर जिले की जो जनसंख्या थी वो कितनी थी? तैतीस पॉइंट जीरो सात लाख थी साथियों। ग्यारहवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर ग्यारह क्या है आपके? राजस्थान भारत में कौन सी फसल का सर्वाधिक उत्पादक राज्य है? मक्का का है, मूंगफली का है, सरसों का है और कपास का है। तो देखो राजस्थान हमारे राज्य की बात की जा रही है।
दिए गए विकल्पों के अनुसार इन ये चार फसलें आपके सामने रखी है, मक्का, सरसों, मूंगफली और कपास। इनमें से जिस फसल का सर्वाधिक उत्पादन राजस्थान में होता है वो कौन सी फसल है साथियों? सरसों। जो सरसों है, सर्वाधिक सरसों का उत्पादन भारत में कहाँ पर होता है? राजस्थान में होता है। तो थर्ड विकल्प आपकी ग्यारहवें प्रश्न का सही उत्तर है। प्रश्न नंबर बारह की ओर बढ़ेंगे। आपके बारहवें प्रश्न में क्या है देखते हैं। प्रश्न नंबर बारह को, राजस्थान ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड की स्थापना कब हुई? चार दिसंबर 2013, चार दिसंबर 2014, चार दिसंबर 2015 और चार दिसंबर 2016 को। तो इनमें से राजस्थान ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड की स्थापना जिस सन में की गई, भाई चार दिसंबर को तो की गई, लेकिन चार दिसंबर कौन से सन में की गई थी? तो बारहवें प्रश्न का आंसर देखें तो साथियों जो तीसरा विकल्प है चार दिसंबर 2015, बिल्कुल चार दिसंबर 2015 को ही राजस्थान ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड की स्थापना की गई थी। थर्ड विकल्प आपके बारहवें प्रश्न का सही उत्तर है। प्रश्न नंबर तेरह की ओर बढ़ेंगे साथियों। क्या प्रश्न नंबर तेरह को, तेरहवें प्रश्न में क्या है आपके, राजस्थान के किस जिले में गली इरोशन की समस्या है? उदयपुर जिले में, कोटा जिले में, सिरोही जिले में और अलवर जिले में। तेरहवें प्रश्न का सही उत्तर बताइए। देखिए तेरहवां प्रश्न ऐसा प्रश्न है, अगर आप इसका अर्थ नहीं समझते हो तो फिर आपके सबसे ज्यादा समस्या इस प्रश्न में आने वाली है, क्योंकि प्रश्न का अर्थ ही नहीं समझ सकेंगे तो उसका उत्तर कैसे देंगे। देखिए प्रश्न नंबर तेरह में राजस्थान में गली इरोजन, इसका सीधा सा मतलब है अवनालिका अपरदन, और अवनालिका अपरदन की समस्या जो है साथियों, जिसको आप आ, कहते हो कि भाई राजस्थान का जो कोटा जिला है, बिल्कुल राजस्थान के कोटा जिले में ही सर्वाधिक अवनालिका अपरदन की समस्या है। सेकंड विकल्प आपके तेरहवें प्रश्न का सही उत्तर है। प्रश्न नंबर चौदह की ओर बढ़ेंगे साथियों। चौदहवें प्रश्न में क्या पूछा जा रहा है, Bhadesar super thermal thermal power plant कहाँ पर स्थित है? बारां जिले में, कोटा जिले में, झालावाड़ जिले में और बाड़मेर जिले में। देखो Bhadesar super thermal power plant की बात की जा रही है और Bhadesar super thermal power plant जो है यह राजस्थान के कौन से जिले में स्थित है? बाड़मेर जिले में स्थित है। कौन से जिले में स्थित है? बाड़मेर जिले में। फोर्थ विकल्प आपके चौदहवें प्रश्न का सही उत्तर है। प्रश्न नंबर पंद्रह को देख लेते हैं। देखिएगा प्रश्न नंबर पंद्रह को, आपके प्रश्न नंबर पंद्रह क्या है, इनमें से कौन से जिले में अधिकतम वर्षा होती है? अजमेर जिले में, सीकर जिले में, जोधपुर जिले में और बीकानेर जिले में। अब देखो राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा तो झालावाड़ जिले में होती है। कौन से जिले में होती है? झालावाड़ जिले में होती है। और अगर स्थान की बात करें तो स्थान कौन सा आता है आपके? माउंट आबू, ठीक है ना, ये आपके स्थान आता है। लेकिन ना तो यहाँ पर माउंट आबू दे रखा है और ना ही यहाँ पर झालावाड़ दे रखा है, तो फिर आप कौन से विकल्प पे जाओगे? अब हमें ये देखना पड़ेगा कि प्रश्न किस प्रकार से आपसे पूछा जा रहा है। तो दिए गए विकल्पों के अनुसार बीकानेर जोधपुर में नहीं होती है सर्वाधिक वर्षा, सीकर या अजमेर में। पंद्रहवें प्रश्न का आंसर देखें तो साथियों आपके जो विकल्प नंबर एक है अजमेर जिला। कौन सा जिला? अजमेर जिला। बिल्कुल अजमेर जिले में ही दिए गए विकल्पों के अनुसार सर्वाधिक वर्षा होती है। प्रथम विकल्प आपके प्रश्न पंद्रह का सही उत्तर होगा मित्रों। प्रश्न नंबर सोलह की ओर बढ़ेंगे। सोलहवां प्रश्न देखेंगे, आपके प्रश्न नंबर सोलह है दांता, बुणास, नटकी खेड़ी इत्यादि किस खनिज के उत्पादन हेतु प्रसिद्ध है? अभ्रक के लिए, वोलेस्टोनाइट के लिए, ग्रेनाइट के लिए या टंगस्टन के लिए। तो यहाँ पर आपके सामने चार खनिज दे रखे हैं और प्रश्न पूछ रहा है दांता, बुणास और नटकी खेड़ी। तो साथियों ये जो चार, चार क्या ये जो तीन नाम दे रखे हैं, इन तीन नामों का संबंध राजस्थान में कौन से खनिज से है? सोलहवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं मित्रों। प्रश्न नंबर सोलह में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? इन दांता में, भुणास में, नटकी खेड़ी में, इनमें किसका उत्पादन होता है? अभ्रक का उत्पादन होता है। और अभ्रक की जो नगरी है किसको कहा जाता है साथियों? भीलवाड़ा को कहा जाता है भाई। किसको कहा जाता है? भीलवाड़ा को। विकल्प एक आपके प्रश्न संख्या सोलह का सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर सत्रह की ओर बढ़ेंगे साथियों। सोलहवें प्रश्न में कौन सा विकल्प सही रहेगा? प्रथम विकल्प। तो चलिए सत्रहवां प्रश्न देख लेते हैं। आपके प्रश्न नंबर सत्रह क्या है? देश की पहली इको फ्रेंडली रिफाइनरी कहाँ स्थापित की गई थी? जयपुर में, बाड़मेर में, इलाहाबाद में और अहमदाबाद में। तो ये पूरे भारत देश की बात की जा रही है और पूरे भारत देश में जो पहली इको फ्रेंडली रिफाइनरी स्थापित की गई, कहाँ पर स्थापित की गई? बाड़मेर जिले में। राजस्थान का जो बाड़मेर जिला है, बिल्कुल यहीं पर देश की पहली इको फ्रेंडली रिफाइनरी स्थापित की गई। साथियों आप सभी को ये भी पता होगा कि बाड़मेर में ये जो रिफाइनरी लगाई गई है ये राजस्थान की पहली रिफाइनरी है, जबकि अगर हम बात करें पूरे भारत की ये कौन सी रिफाइनरी है तो पूरे भारत की ये छब्बीसवीं रिफाइनरी है और राजस्थान की ये पहली रिफाइनरी है। साथियों 16 जनवरी 2018 को इसका शिलान्यास किया गया था। ये जो बाड़मेर में रिफाइनरी स्थापित की गई, इसका शिलान्यास कब की गया, कब किया गया था साथियों? 16 जनवरी 2018 को। क्लियर है सभी के सत्रहवां प्रश्न? कौन सा विकल्प आपके सत्रहवें प्रश्न में सही रहेगा? दूसरा विकल्प आपके प्रश्न संख्या सत्रह का सही आंसर है। प्रश्न नंबर अठारह की ओर बढ़ते हैं। अठारहवां प्रश्न है, इनमें से असंगत का चयन कीजिए। असंगत का, असंगत मतलब गलत का चयन आपको प्रश्न नंबर 18 में करना है। विकल्प है लाल संगमरमर धौलपुर, बादामी संगमरमर जोधपुर, काला संगमरमर भैंसलाना और पीला संगमरमर उदयपुर। तो इनमें से जो आपको असंगत लग रहा है, मतलब गलत लग रहा है, उसका चयन प्रश्न संख्या 18 में करना है। मित्रों 18वें प्रश्न का उत्तर बताइएगा। प्रश्न संख्या 18 में कौन सा विकल्प आपका आंसर होगा? आंसर देख लेते हैं अठारहवें प्रश्न का। देखिए प्रश्न नंबर 18 में जो सही आंसर है वो रहेगा आपके विकल्प नंबर चार। पीला संगमरमर उदयपुर में नहीं पाया जाता है। लाल संगमरमर कहाँ पाया जाता है? धौलपुर में। बादामी संगमरमर कहाँ पाया जाता है? जोधपुर में। काला संगमरमर कहाँ पाया जाता है? भैंसलाना जयपुर में। और पीला संगमरमर कहाँ पर पाया जाता है आपके? पीला संगमरमर पाया जाता है साथियों जैसलमेर जिले में। कौन से जिले में पाया जाता है? जैसलमेर जिले में। तो विकल्प नंबर जो चार है प्रश्न नंबर अट्ठारह का सही आंसर है। जबकि उदयपुर की बात करें तो भाई उदयपुर में हरा संगमरमर पाया जाता है। कैसा संगमरमर पाया जाता है? हरा संगमरमर पाया जाता है। तो अठारहवें प्रश्न का आपका जो फोर्थ विकल्प है यह आपका सही आंसर है। प्रश्न नंबर उन्नीस की ओर बढ़ेंगे साथियों। उन्नीसवां प्रश्न है, राजस्थान में रॉक फास्फेट की सबसे बड़ी खदान कहाँ स्थित है? उदयपुर में, चित्तौड़गढ़ में, भीलवाड़ा में और नागौर में। भाई रॉक फास्फेट की सबसे बड़ी खदान प्रश्न नंबर 19 में पूछी जा रही है। और 19वें प्रश्न का आंसर देखें साथियों तो प्रश्न संख्या 19 में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? राजस्थान में रॉक फास्फेट की सबसे बड़ी खदान कहाँ पर स्थित है? उदयपुर जिले में स्थित है। कौन से जिले में स्थित है? उदयपुर जिले में स्थित है साथियों। प्रश्न संख्या 19 का प्रथम विकल्प आपका सही रहेगा। देखिए उदयपुर में कहाँ पर है? झामर कोटड़ा, ठीक है ना। कहाँ पर? झामर कोटड़ा नामक स्थान कहाँ पर पड़ता है? उदयपुर में। यहीं पर रॉक फास्फेट की सबसे बड़ी खदान राजस्थान की स्थित है। विकल्प नंबर आपका एक उन्नीसवें प्रश्न का सही आंसर है साथियों। प्रश्न संख्या 20 की ओर बढ़ते हैं। देखिएगा प्रश्न नंबर 20 को। प्रश्न नंबर 20 क्या है? डाबला सिंगाना, मोरिजा बानेला, नीमला रायसेला, नाथरा की पाल, इसका संबंध है मैग्नीज से है इसका संबंध, लोह अयस्क से है इसका संबंध, तांबा से है इसका संबंध या सीसा जस्ता से है। प्रश्न 20 का सही उत्तर बताइएगा। देखो यहाँ पर जो नाम दे रखे, एक तो डाबला सिंगाना है, मोरिजा बानेला है, नीमला रायसेला है, नाथरा की पाल है, इन सभी का जो संबंध है वो है लोह अयस्क से। इन सभी स्थानों पर लोह अयस्क का उत्पादन होता है। ये सभी खदानों के नाम है भाई। किसके नाम है ये? खदानों के। और इन सभी स्थानों पर किसका उत्पादन होता है? लोह अयस्क का उत्पादन होता है साथियों। प्रश्न नंबर 20 में आपके जो दूसरा विकल्प है यह आपका बिल्कुल सही उत्तर है। लोह अयस्क की अगर हम बात करें तो लोह अयस्क का सर्वाधिक उत्पादन मोरिजा बानोल, जो मोरिजा बानेला है, कहाँ पर पड़ता है? जयपुर में। यहीं पर लोह अयस्क का सर्वाधिक उत्पादन होता है साथियों। प्रश्न नंबर 21 को देख लेते हैं। आपके 21 में क्या है?
राज्य की किस प्रसिद्ध झील पर नटनी का चबूतरा निर्मित है? जयसमंद झील पर, नक्की झील पर, पिछोला झील पर और सांभर झील पर। तो राज्य की जिस झील पर नटनी का चबूतरा स्थित है उस झील का नाम आपको 21 में बताना है। मित्रों 21 का आंसर देख लेते हैं। देखिएगा जो पिछोला झील है, पिछोला झील कहाँ पर पड़ती है? आपके उदयपुर में। कौन से जिले में पड़ती है? उदयपुर जिले में। बिल्कुल इस पिछोला झील पर ही नटनी का चबूतरा निर्मित है। विकल्प नंबर तीन आपके प्रश्न नंबर 21 का सही आंसर है मित्रों। 22 की ओर बढ़ेंगे। बाईसवां प्रश्न में क्या पूछा जा रहा है देख लेते हैं प्रश्न नंबर 22 को। राजस्थान के किस उद्योग में सोडियम सल्फाइड का उपयोग कच्चे माल के रूप में किया जाता है? जूट उद्योग में किया जाता है, सूती वस्त्र उद्योग में किया जाता है, चीनी उद्योग में किया जाता है या चमड़ा उद्योग में किया जाता है? बाईसवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। प्रश्न नंबर 22 में आपका कौन सा विकल्प सही रहेगा? जिस उद्योग में सोडियम सल्फाइड का उपयोग, किसका? सोडियम सल्फाइड का उपयोग कच्चे माल के रूप में किया जाता है, वो इनमें से कौन सा उद्योग है साथियों? सूती वस्त्र उद्योग है। कौन सा उद्योग है? सूती वस्त्र उद्योग में ही सोडियम सल्फाइड का उपयोग कच्चे माल के रूप में किया जाता है। 22 में आपके जो सेकंड विकल्प है ये आपका आंसर होगा। 23 की ओर बढ़ेंगे, देख लेते हैं आपके प्रश्न नंबर 23 को। तेईसवें प्रश्न में है सुमेलित नहीं है। सुमेलित जो आपको नहीं लगता है उसका चयन 23 में करना है। विकल्प है पहला वस्त्र भीलवाड़ा, उर्वरक मोड़क, सीमेंट निम्बाहेड़ा, सोडियम सल्फेट डिडवाना। तो इनमें से जो आपको सुमेलित नहीं लगता है उसका चयन प्रश्न नंबर 23 में करना है। देखो वस्त्र नगरी किसको कहा जाता है? भीलवाड़ा को कहा जाता है। अगर हम बात करें तो उर्वरक का उत्पादन मोड़क में नहीं होता है। मोड़क में तो सीमेंट का कारखाना है। किसका कारखाना है? सीमेंट का। सीमेंट का कारखाना निम्बाड़ा निम्बाहेड़ा चित्तौड़गढ़ में भी स्थित है और सोडियम सल्फेट का उत्पादन जो है ये डिडवाना नागौर में होता है साथियों। तो फिर उस आधार पर प्रश्न नंबर तेईस में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? जो विकल्प नंबर दो है आपके ट्वेंटी थ्री का बिल्कुल सही आंसर है। ट्वेंटी फोर की ओर बढ़ेंगे साथियों, सेकंड लास्ट प्रश्न है। ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। लगभग आठ हजार लोगों ने ऐप को अभी तक डाउनलोड कर लिया है और तीन हजार से भी अधिक अधिक जो लोग हैं वो कोर्स ज्वाइन करके और कोर्स का लाभ ले रहे हैं साथियों। अभी तक 160 से भी अधिक टेस्ट आपके 149 वाला जो कोर्स है इस पर अपलोड किए जा चुके हैं और कम से कम आप 175 टेस्ट और मान के चलो साथियों, 175 टेस्ट और आपके 149 वाले वाला जो कोर्स है इस पर अवेलेबल होने वाले हैं रीट एग्जाम से पहले ही। तो चाहे लेवल एक हो या लेवल दो हो, इसकी फीस मात्र एक सौ उनचास है, वो भी आपके जब तक एग्जाम नहीं हो जाता, चाहे कभी भी एग्जाम हो, एग्जाम तक इसकी फीस है साथियों मात्र एक सौ उनचास रुपये। तो कोर्स को जरूर ज्वाइन करिएगा। ऐप डाउनलोड लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में दे रखा है। देखिएगा प्रश्न नंबर 24 को, रीको गठित किया गया उन्नीस में, उन्नीस सौ उनहत्तर में, उन्नीस सौ इकसठ में और उन्नीस सौ सड़सठ में। चौबीसवें प्रश्न का आंसर देखें तो रिको का गठन कब किया गया था? उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में किया गया था साथियों। सेकंड विकल्प 24 का सही आंसर है। आज का अंतिम और पच्चीसवां प्रश्न देख लेते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके जाना साथियों, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करके जाइएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करने के साथ में बेल आइकन भी ऑन कर लेना भैया। आप बेल आइकन ऑन करोगे तो प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक टाइम से पहुंच जाएगा और प्रत्येक वीडियो आप बड़ी आसानी से देख सकते हो। वीडियो का लास्ट में कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करके जाना। देखो पच्चीसवां और अंतिम प्रश्न है, नदी व सहायक नदी को सुमेलित कीजिए। एक तरफ है चंबल नदी, बनास नदी, लूणी नदी और माही नदी। एक तरफ है सोमजाकम, सुकड़ी जवाई, खार, खारी बेड़च और पार्वती। तो अब आपको देखना है कि इनमें से कौन सा सुमेलित आपको लगता है, ठीक है ना। इनको आपस में जोड़ लीजिए और फिर दिए गए विकल्पों के अनुसार पच्चीसवें प्रश्न का आंसर जो है उसका चयन कीजिएगा साथियों। पच्चीसवें प्रश्न में इनमें से कौन सा विकल्प सही रहेगा? तो अगर हम देखें तो चंबल की सहायक नदी इनमें से कौन सी है भाई? चंबल की सहायक नदी खारी बेड़च भी नहीं है, सुकड़ी जवाई, सोम जाकम ये कोई नहीं है। कौन सी है? पार्वती। तो ए में कौन सा रहेगा? चौथा रहेगा। तो ए में चौथा कहाँ पर दे रखा है भाई? ए में यहाँ पर चौथा दूसरे विकल्प में दे रखा है। कौन से विकल्प में दे रखा है? दूसरे विकल्प में। और बे में क्या दे रखा है? तीसरा दे रखा है। मतलब बनास नदी की जो सहायक नदी है वो कौन सी है? खारी और बेड़च है साथियों। और सी की, ए, सी की बात करें तो लूणी नदी की जो सहायक नदियां हैं वो कौन सी है आपके? लूणी, लूणी की। स में कौन सा रहेगा आपके? सुखड़ी और जवाई। और द में कौन सा रहेगा? माही की सोम और जाकम रहेगा साथियों। तो इस प्रकार से आपके विकल्प नंबर जो दो है अंतिम और पच्चीसवें प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर है। कंप्लीट होता है आपके भूगोल का गोल्डन पेपर नंबर सोलह। कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा साथियों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का वीडियो को पूरा देखने के लिए।